हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका all about cricket में। दोस्तों, फॉर्मेट चाहे कोई भी हो, शतक की अहमियत कुछ और ही होती है। हर खिलाड़ी हर फॉर्मेट में शतक बनाना चाहता है। हालांकि वनडे और टेस्ट मैचों में खिलाड़ियों को शतक बनाने का टाइम मिल जाता है, लेकिन T20 cricket में अगर किसी प्लेयर को शतक लगाना है तो उसे काफ़ी तेज़ बल्लेबाजी करनी होती है। T20 में 120 गेंदों में पूरी टीम को बल्लेबाजी करनी होती है। ऐसे में बल्लेबाज के पास बहुत कम समय बचता है। आज की वीडियो में हम आपको आईपीएल के इतिहास के सबसे 3 तेज शतकों के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि कोई भी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो इस लिस्ट में तीसरा नाम आता है डेविड मिलर का। किलर मिलर डेविड मिलर को ये नाम यूं ही नहीं दिया गया। वो जब अपने रंग में होते हैं तो उन्हें रोकना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। 2013 के सीज़न में मिलर गजब की फॉर्म में थे, तो उन्होंने पूरे सीज़न में लगभग 60 की औसत से रन बनाए। आरसीबी के खिलाफ उन्होंने तूफानी शतक जड़ा। आरसीबी ने किंग्स 11 पंजाब को 191 रनों का विशाल लक्ष्य दिया। जवाब में 51 रन तक किंग्स 11 के 3 विकेट गिर चुके थे। इस कठिन समय में मिलर बल्लेबाजी के लिए उतरे। एक छोर पर विकेट गिरते रहे, लेकिन मिलर की आक्रामक बल्लेबाजी जारी रही। खासकर 10वें ओवर के बाद उन्होंने ज़्यादा आक्रामक बल्लेबाजी शुरू कर दी। 41 रनों के स्कोर पर कोहली ने उनका कैच भी टपका दिया। इसके बाद मिलर और खतरनाक हो गए। 15वें ओवर में आरपी सिंह की गेंदों पर उन्होंने जमकर रन बटोरे। उन्होंने उस ओवर में 25 रन बटोरे। 18वें ओवर में छक्का लगाकर उन्होंने अपनी टीम को शानदार जीत दिला दी। उन्होंने सिर्फ 38 गेंद पर ताबड़तोड़ शतक लगाया। इस लिस्ट में दूसरा नाम आता है यूसुफ पठान का। यूसुफ पठान जब फॉर्म में होते हैं तो उन्हें रोकना किसी भी गेंदबाज के लिए काफ़ी मुश्किल होता है। 2010 में वे भारतीय टीम का बहुत अहम हिस्सा थे। वहीं आईपीएल में भी उन्होंने विस्फोटक अंदाज में रन बटोरे। 2010 के सीज़न में उन्होंने अपना सबसे तेज शतक लगाया, लेकिन दुर्भाग्यवश उनकी टीम हार गई। पठान ने मुंबई इंडियंस के खिलाफ उस मैच में शुरुआत तो धीमी की, लेकिन मैच बढ़ने के साथ ही उन्होंने रन बनाने की गति अपनी बढ़ाते गए। इसके बाद काफ़ी हद तक मुंबई इंडियंस के फील्डरों ने भी उनका साथ दिया। पठान ने तेज गेंदबाजों और स्पिनरों दोनों के खिलाफ जमकर रन बटोरे। इससे पहले सौरभ तिवारी और अंबाती रायडू की बेहतरीन पारी की बदौलत मुंबई इंडियंस ने 20 ओवरों में 213 रनों का विशाल लक्ष्य खड़ा किया था। जवाब में राजस्थान रॉयल्स की शुरुआत अच्छी नहीं रही और टॉप के बल्लेबाज जल्दी ही पवेलियन लौट गए। पारस डोगरा के साथ मिलकर पठान ने पारी को आगे बढ़ाया और 37 गेंदों पर शतक जड़ डाला। राजस्थान रॉयल्स के कप्तान शेन वॉर्न ने पठान की इस पारी को सबसे बेहतरीन पारी बताया था। इस लिस्ट में पहला नाम आता है यूनिवर्सल बॉस क्रिस गेल का।
पुणे वॉरियर्स के खिलाफ उस मैच में क्रिस गेल ने आईपीएल का सबसे तेज शतक लगाया था। ईश्वर पांडे के ओवर से गेल ने तूफानी शुरुआत की। गेल को काबू करने के लिए कप्तान एरोन फिंच ने स्पिनरों को लगाया, लेकिन गेल के ऊपर उनका कोई फर्क नहीं पड़ा। जब फिंच की तर्कस के सारे तीर विफल हो गए, तब उन्होंने खुद गेंदबाजी करने का फैसला किया, लेकिन गेल ने फिंच को और ज़्यादा पीटा। उन्होंने फिंच के ओवर में 29 रन जड़ दिए। अशोक डिंडा गेंदबाजी करने के लिए आए, लेकिन गेल ने गेंद को दर्शक दीर्घा में भेज दिया। महज 9 ओवर के अंदर गेल ने शतक जड़ दिया। इसके लिए उन्होंने महज 30 गेंदें ली। 15वें ओवर में गेल ने 150 रन बना दिए थे। गेल ने मैच में 175 रनों की मैराथन पारी खेली और आरसीबी को आसान जीत दिला दी। तो ये थे आईपीएल इतिहास के वो 3 बल्लेबाज जिन्होंने अब तक के हुए आईपीएल में सबसे तेज शतक लगाया है। आपको यह जानकारी कैसी लगी, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।